बच्चों, आज हम कार्बन के बारे में पढ़ने वाले हैं। थोड़ा इस पाठ के नाम की ओर गौर करें। इसका नाम है कार्बन एक महत्वपूर्ण तत्व। आप सोच रहे होंगे कि इतने 118 तत्वों में से हम केवल इस नए तत्व कार्बन की ओर ही हमारा ध्यान क्यों केंद्रित कर रहे होंगे? इसका उत्तर है क्योंकि कार्बन के यौगिक लगभग सभी जगह पाए जाते हैं। पेंट्स, पॉलीमर, औषधियाँ, प्लास्टिक, सूती, ऊनी, कोयला और उसके अन्य उत्पाद, प्राकृतिक गैस, तेल जैसे सारे पदार्थों में कार्बन के यौगिक होते हैं। यह कहना अनुचित नहीं होगा कि कार्बन एक ऐसा तत्व है जो सारे सजीवों में भी पाया जाता है। हमारे डीएनए में मौजूद परमाणु, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, इन सब में एक तत्व समान रूप से होता है और वो है कार्बन। इतना ही नहीं, जैव अणुओं में भी कार्बन ये तत्व होता है। काफी समय से वैज्ञानिकों का यह मानना है कि कार्बन के यौगिक प्रकृति में ही पाए जाते हैं, जैसे पौधों और प्राणियों में, अर्थात वे प्राकृतिक होते हैं। हम उन्हें कृत्रिम तरीके से प्रयोगशाला में नहीं बना सकते हैं। जर्मनी के रसायन शास्त्रज्ञ वोहलेर ने जैविक यौगिक यूरिया को अजैविक यौगिक अमोनियम साइनेट के माध्यम से संश्लेषित किया था। इसके उपरांत अनेक जैविक यौगिक प्रयोगशाला में बनाए जाने लगे। वास्तव में इन कार्बन यौगिकों के अध्ययन के लिए रसायन शास्त्र में एक पूर्णतः स्वतंत्र शाखा है, जिसे जैविक रसायन शास्त्र कहा जाता है। सोचिए, प्रकृति में हमें कार्बन कहां से प्राप्त हो सकता है? प्रकृति में कार्बन मुक्त और यौगिक रूप में पाया जाता है। मुक्त का अर्थ है कार्बन एक तत्व के रूप में और यौगिक का अर्थ है किसी अन्य तत्व के साथ संभोग कर यौगिक के रूप में। उदाहरण के तौर पर देखें तो हीरा और ग्रेफाइट कार्बन की मुक्त स्थिति के उदाहरण हैं और संयोगों के रूप में कार्बन के अनेक यौगिक होते हैं। इनमें से कुछ उदाहरण है कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बोनेट को हर रूप में देख सकते हैं, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट, मार्बल अर्थात संगमरमर और कैलामिन इत्यादि। ये सारे वास्तव में कार्बन ऑक्साइड्स या कार्बोनेट ही हैं। प्रकृति में पाए जाने वाले दूसरे प्रकार के कार्बन यौगिक जीवाश्म ईंधन हैं। ये कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस से मिलाकर बनते हैं। क्या आपको याद है कि ये यौगिक किस प्रकार निर्माण हुए हैं? वास्तव में ये सारे यौगिक लंबे समय तक भूपटल के नीचे पौधों और मृत प्राणियों के सड़ने के कारण निर्माण हुए हैं। और तीसरा प्रकार कार्बन युक्त अर्थात कार्बोनिक पोषक तत्वों का है। कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, चर्बी या मेद जो पौधों और प्राणियों में पाए जाते हैं, ये वास्तव में प्रकृति में पाए जाने वाले कार्बन का ही एक रूप है। इसके अलावा प्रकृति में पाए जाने वाले तंतु जैसे कपास, ऊन, रेशम, ये सारे कार्बन के यौगिक हैं और प्रकृति में यौगिक अवस्था में पाए जाते हैं।